दोस्तों धर्टी पर इंसानों के दो वर्ग हैं पहला पुरुश और दूसरा इस्त्री इन दो वर्गों के अलावां एक तीसरा वर्ग भी है जिसे अभी तक सामाजिक सामानिता नहीं मिली इस वर्ग की कई बातें एक छुपे रहस की तरह हैं और ये तीसरा वर्ग है किन्नर किनर अधिकतर तभी दिखाई देते हैं जब घरों में कोई शूपकारे हो रहा होता है जैसे की नई शादी होना या फिर बच्चे का जन्म होना ऐसे मौकों पर किनर घरों में आते हैं आशिरवात देते हैं और साथ ही दक्षडा के रूप में कुछ पैसे भी लेकर जाते हैं किनरों के जन्नांग पूरे जीवन भर विक्सित नहीं होते हैं किनर जन्म से मृत्यू तक एक ही जैसे रहते हैं दोस्तों कि आप लोगों को पता है किनर नौजाद बच्चों को गोद मिलेकर ही पहचान लेते हैं कि वो इस्त्री है या पुरुष दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी किनरों को मारने के बाद जलाया नहीं जाता है बलकि उन्हें दफनाया जाता है किन्नर भी दो परकार के होते हैं इस्त्री किन्नर और दूसरे पुरुष किन्नर इस्त्री किन्नर में मर्दों जैसे लक्षड होते हैं और पुरुष किन्नर में इस्त्रियों जैसे ऐसी मानेता है कि किन्नरों की दुआ में बड़ी ताकत होती है और किन्नरों को दान देने से बड़े-बड़े पुन्ने काम हो जाते हैं दोस्तों क्या आपको पता है अगर आप धन की कमी से जूज रहे हैं तो किन्नर से एक रुपे का सिक्का लेकर अपने पर्स में रखे अगर किन्नर आपको सिक्का दे दे तो उसे हरे रंग के कपड़े में लबेट कर अपने पर्स में रखे या फिर तीजोरी में रख दे ऐसा करने से कभी धन की कमी नहीं होती है किन्रों की बद्वाएं कभी खाली नहीं जाती हैं इसलिए कभी किसी किन्र की बद्वा नहीं लेनी चाहिए ज्योतिश का मानना है कि वीरे और रज की मिलने से इंसान का जन्म होता है अगर रज की मात्रा ज्यादा हो तो लड़की का जन्म होता है और अगर वीरे के मात्र अधिक होती है तो लड़की का जन्म होता है और अगर वीरे और रज दोनों बराबर मात्रा में होते हैं तो किनर का जन्म होता है शास्त्रों के अनुसार पूर्व जन्म के पापों की वजे से किनर का जन्म मिलता है किनरों का भी शादी होता है लेकिन किन्नरों का शादी केवल एक दिन के लिए होता है दरसल किन्नरों के देवता अरावन है और इनी से एक दिन के लिए किन्नर शादी करते हैं अगले दिन किन्नर खुद को विदोह मान कर जाती पीटते हैं और मंगल सूत्र तोड़ देते हैं दोस्तों किया आप लोगों को पता है किसी किनर की मौत होने पर किनर मातम नहीं मनाते हैं बलकि खुशी मनाते हैं। इनके यहां ऐसी मानिता है कि किनर की मौत होने से उसे इस नर्ग सामान जीवन से मुक्ती मिल चुकी है। किणरों का अंतिम संसकार बहुत ये गुप्ते तरिके से किया जाता है इनके यहां मानिता है कि अगर किसी ने किणर के शोओ को देख लिया तो अगले जनमें इसे फिर से किणर बनना पड़ेगा इसीलिए किणरों के शोओ यात्रा रात में निकाली जाती है दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि किन्नर की मोद होने पर उसके शव को जूते और चपलों से पीटा जाता है और ये भी इनकी एक परंपरा है तो दोस्तों ऐसी रोचक जनकारी के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद